चलिए देख लेते हैं एक्सपायरी से एक दिन पहले बुधवार का मार्केट कैसा रह सकता है। देखिए Bank Nifty का एक्सपायरी कल के दिन नहीं है, Bank Nifty का एक्सपायरी होगा थर्सडे को। गैप अप पर एंट्री कैसे लेना है, Gap Down पर एंट्री कैसे लेना है और फ्लैट ओपनिंग पर एंट्री कैसे लेना है, कौन सा लेवल पर कॉल बाय करना है और कौन सा लेवल पर पुट बाय करना है और कहां पर ट्रेड को अवॉइड करना है, जानने के लिए आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहें। आप लोग देख सकते हैं Bank Nifty का चार्ट है ये, और मैंने लाइव मार्केट के अंदर आप लोगों को यहाँ पर लेवल दिया था। मैंने कहा था इस लेवल के नीचे हम यहाँ पर क्या करेंगे, पुट बाय करेंगे और कैसे बाय करेंगे सारा कंडीशन मैंने यहाँ पर दिया था। आप लोग देख सकते हैं क्या हमारे कंडीशन को यहाँ पर Bank Nifty के अंदर फुलफिल किया है या फिर नहीं किया है, आप लोगों के सामने है चार्ट, देख सकते हो। देखो यहाँ पर कोई भी हवा हवाई के अंदर बातचीत नहीं होता है बिना लॉजिक का। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें और दोस्तों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, शेयर करें। अब चलिए बिना देरी करते हुए हम कल का ट्रेड प्लान कर लेते हैं। अब देखिए, अब बिल्कुल लेवल को ध्यान से देखना, अब कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट रह सकती है कल के दिन ट्रेड करने के लिए Bank Nifty के अंदर। तो देखिए जो पहला रेजिस्टेंस निकल के आ रही है Bank Nifty के अंदर वो है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है पैंतालीस हजार दो सौ सत्तावन का। नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है पैंतालीस हजार चार सौ छियानवे का, जो कि एक साइकोलॉजी का लेवल है। नीचे के तरफ जो सपोर्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल, जो कि लेवल निकल के आ रही है चौवालीस हजार छः सौ पंचानवे का। अब यहाँ पर कॉल कैसे बाय करना है, पुट कैसे बाय करना है, बिल्कुल ध्यान से समझना, लॉजिक के साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा। अब मान लो कि अगर कल के दिन Bank Nifty इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, जो कि लेवल है पैंतालीस हजार दो सौ सत्तावन का, अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, जिसकी चांस बहुत ही ज़्यादा है, अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर कंडीशन होंगी दो। पहला कंडीशन यहाँ पर समझ लें, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हैं। दूसरा कंडीशन यहाँ पर समझ लें, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल के ऊपर पहला पाँच मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाती है और बुलिश कैंडल आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे, पहला पाँच मिनट का कैंडल, और जो नेक्स्ट कैंडल बनेगी जब इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देगी और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देगी, तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग ईजिली जा सकते हैं। अब मान लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर अप साइड का रैली बहुत ही बढ़िया देखने को मिल सकता है। लॉजिक समझिए, यहाँ पर लॉजिक क्या है। आज के दिन देख सकते हैं पूरा का पूरा दिन यहाँ पर क्या दिखाई है, गिरावट दिखाई है। तो जो सेलर है उनका एसएल यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है। तो अगर कल के दिन Bank Nifty यहाँ पर फ्लैट खुलती है तो यहाँ तक तो ज़रूर आएगी एसएल हंट करने के लिए। तो आप लोगों को यहाँ पर बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिलेगा कॉल बाइंग करने का। अब मान लो कि अगर कल के दिन Bank Nifty इस लेवल के नीचे Gap Down खुल जाती है, अगर इसके नीचे Gap Down खुलती है तो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करना है। यहाँ पर पुट की एंट्री कैसे लेना है, Gap Down खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है जिसे हम कहते हैं लोअर हाई का पैटर्न, तब आप लोग यहाँ पर से पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हैं, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा चौवालीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे का। यहाँ पर आप लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। अब आप लोगों के सामने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है ये, और मैंने लाइव मार्केट के अंदर आप लोगों को यहाँ पर लेवल दिया था जो इस लेवल के नीचे हम पुट बाय करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं साफ-साफ लिखा भी हुआ है और आप लोग देख सकते हैं क्या हमारे कंडीशन को यहाँ पर फुलफिल किया है या फिर नहीं किया है। जो लोग आज के दिन लाइव वीडियो को देख करके और रूल्स को फॉलो किया होगा वो लोग आज के दिन निफ्टी फिफ्टी के अंदर बढ़िया प्रॉफिट को बनाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कल के दिन के लिए कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट रह सकती है निफ्टी फिफ्टी के अंदर। तो आप लोग देख सकते हैं जो पहला रेजिस्टेंस निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल जो कि लेवल है इक्कीस हज़ार तीन सौ तिरसठ का। दूसरा जो रेजिस्टेंस निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल जो कि लेवल है इक्कीस हज़ार पाँच सौ तैंतीस का, जो कि एक साइकोलॉजी का लेवल है जहां से हमें रिवर्सल देखने को मिल सकता है। नीचे की तरफ जो सपोर्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल जो कि लेवल है इक्कीस हज़ार एक सौ तेरह का। नेक्स्ट जो सपोर्ट निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है ये वाला लेवल जो कि लेवल है एक साइकोलॉजी का इक्कीस हज़ार सत्रह का। अब यहाँ पर कॉल की एंट्री कैसे लेना है और पुट की एंट्री कैसे लेना है और कहाँ पर ट्रेड को अवॉइड करना है, बिल्कुल ध्यान से देखना। अब मान लो कि अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है जो कि लेवल है इक्कीस हज़ार तीन सौ तिरसठ का, अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो यहाँ पर एंट्री कैसे लेना है, जो पहला 30 मिनट का कैंडल होगा यानी कि बुलिश कैंडल होगा, नेक्स्ट कैंडल जो 30 मिनट का होगा जब इसके हाई को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देगी और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देगी तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हैं। दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगी, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग इजीली जा सकते हैं।
अब मान लो कि अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी हड़बड़ी नहीं करना है। फ्लैट खुलने के बाद जब यहाँ पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और यहाँ पर जब रेंज बना देती है और उस रेंज को जब यहाँ पर ब्रेकआउट कर देगी तब आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकते हैं। अब मान लो कि अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है, जो कि लेवल है 21,113 का, अगर इसके नीचे गैप डाउन खुलती है तो यहाँ पर एंट्री कैसे लेना है। गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और इस तरीके का पैटर्न को फुलफिल करती है तब आप लोग यहाँ पर सेफ पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ तक टारगेट के लिए आप लोग ईजिली जा सकते हैं। तो आशा करता हूँ बैंक निफ्टी निफ्टी फिफ्टी की सारे लेवल आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।